अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my kitchen. कैसे हैं आप लोग? सब ठीक है? मैं भी ठीक हूँ। आज रोज़ आ रही हूँ, मेरे ख्याल से कल भी आई थी। तो thank you so much, आप लोगों ने मुझे बड़े अच्छे अच्छे कमेंट्स दिए और इन आगे भी फीडबैक भी दिया करें, सब्सक्राइब भी किया करें ताकि मुझे और भी अच्छी अच्छी रेसिपी लाया करूँ मैं आपके लिए। तो चले, आज मैं आपको बड़ी देसी टाइप का खाना बना रही थी, तो मैंने कहा चलिए ये भी हम अपने व्यूवर्स को दिखाएंगे कि हर घर में बनता है aloo gosht. ठीक है, मैं मटन का गोश्त लिया है, आप चिकन का भी ले सकते हैं, इसमें आप बीफ भी ले सकते हैं। तो मैंने लिया है मटन। तो मटन मैं ज़रा थोड़ा सा बनाती तो हूँ, लेकिन बच्चे कम खाते हैं, चिकन लोग बच्चे शौक से खाते हैं। तो आज मैंने कहा चलिए मैं मटन गोश्त बनाती हूँ। तो आ, मेरे हस्बैंड को ये बहुत पसंद आता था, तो वो फरमाइश से बनवाते थे। तो खैर अब उन मैंने कहा चलिए आज मैं आप लोगों को भी बनाऊंगी। बड़ा सिंपल और बड़ा मज़े का बनता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम लोगों के पास है अदरक, ये देखिए अदरक और लस अदरक और सब्ज़ मिर्चें, इनको अच्छी तरह आपने पीसना है। ठीक है, ये देखिए ये पीसना है। यहाँ पे हमें चाहिए लहसुन, यहाँ पे हमें चाहिए लहसुन चार से, ये देखें एक पूरा जो ले लें, पूरा एक पूरा जो लहसुन का होता है वो ले लें, आठ दस दाने होते हैं। एक टमाटर, दो दरमियाने साइज के प्याज। यहाँ मेरे पास आधा किलो का फ्रोज़न गोश्त है क्योंकि फ्रीज किया हुआ है। यहाँ पे आलू है, एक पाव से आलू है। ठीक है, ये पानी है। हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं, मसाले वगैरह सारे एक ही दफ़ा दिखाएंगे आपको। ठीक है, हाफ कप ऑयल, में हाफ कप ऑयल चाहिए। लहसुन अदरक, लहसुन सॉरी नहीं, अदरक और हरी मिर्चें हाफ कप, हाफ टी स्पून जीरा, कप कह रही जीरा, थोड़ी सी काली मिर्च, लौंग, दालचीनी। मेरे पास दालचीनी का पाउडर भी है, मैं वो भी डाल सकती हूँ। मेरे पास थोड़ी सी मुझे नज़र नहीं आ रहा आज। अच्छा, ये थोड़ा सा जीरा मुझे कम लग रहा था। ये कुटी लाल मिर्च, कसूरी मेथी थोड़ी सी डालनी है, थोड़ी सी भी मसाले में डालनी है, थोड़ी सी ऊपर भी डालनी है, ठीक है। मैंने आपको कहा ना थोड़ा सा थोड़ा सा मुख्तलिफ तरीके से बनाती हूँ मैं। अदरक हमारी थोड़ा सा भुन जाए मसाले के साथ, तो यहाँ बाकी मसाले भी डाल देंगे, ठीक है। इसके साथ हमने गोश्त डालना है या फिर नमक आएगा, नमक एक से एक चम्मच डाल दें और स्पून कुटी लाल मिर्च, एक हमने कुटी लाल मिर्च डाली है, एक हाफ टी स्पून पिसी हुई लाल मिर्च डाली, ठीक है, कलर के लिए। हल्दी हमने डाल दी है, थोड़ी सी हल्दी भी डाली है हमने। अब इसको भूनने की भी ज़रूरत नहीं है, हमने इसको प्रेशर देना है, ठीक है। दो विसल, दो या तीन विसल देनी है क्योंकि गोश्त में थोड़ा फ्रीज भी हुआ हुआ है। यहाँ हमने दो कप दो गिलास पानी के रखे हैं, डा, डाले। अब इसको हम प्रेशर देंगे। चले मिलते हैं अभी हम लोग प्रेशर के बाद। हाँ जी, हमने कुकर को खोल के मसाला भून रहे हैं और साथ साथ ये देखिए माशाल्लाह हमारा गोश्त भी गल गया है और आलू हमने डाल देने। इसको थोड़ा सा भूनना है दोनों को, तो उसके बाद पानी दे के, पानी डाल के फिर इंशाल्लाह दम दे देंगे। थोड़ा सा इसको भून जाए, तेज चूल्हा कर ले, पानी ले आए हम लोग इतनी देर। ठीक, अब ये हमारा मसाला भुन जाएगा अच्छी तरह और उसके बाद हम लोगों ने धनिया भी डालना है, मिर्चें भी डालनी है, लेकिन जब ये तैयार हो जाएगा। अभी हमने एक प्रेशर देना है आलू गलने के लिए, ठीक है ना। थोड़ा सा मसाला हो जाए फिर हम पानी डालेंगे जितना आपको चाहिए। शोरबा रखना है रखे। देखिए मैंने कितना इजी तरीके से aloo gosht बनाना सिखाती हूँ। ये aloo gosht, मटर गोश्त, गोभी गोश्त बड़ा इजी है बनाना। हर एक के हाथ का अपना एक टेस्ट होता है, तो आप लोग मेरे टेस्ट में बना के देखें, मेरी तरीके से बना के देखें तो आप लोगों को ज़रूर चेंज आएगा, चेंज अच्छा लगेगा, ठीक है। चलें आगे चलते हैं। अभी देखते हैं हमारा इतनी से मसाला भुन रहा है। ये अभी बड़ी बड़ी हरी मिर्च काट के वो भी डाल दें। ये देखिए अच्छी तरह भूनना है। देखिए हमारा मसाला देखिए कितना अच्छा भून गया है। ये देखिए शायद आप लोगों को नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ मुझे तो बहुत अच्छी तरह, क्योंकि बाद में तो हमने नहीं भूनना होता ना, वो तो सिर्फ एक ऐसे बनना है और पहले जो पकना है वो पहले ही पकना है।
जी। ये देखिए हमारा कितना मज़े का और कितना खुशबूदार aloo gosht तैयार हो रहा है। ये देखिए मसाला देखिए, आप ऐसे चख के देखिए, आपको कहीं भी टमाटर नज़र नहीं आएगा, कहीं भी आपको अदरक का वो आ गया था, मैंने निकाल दिया, ठीक है। चले अभी हमने क्या करना है, जब ये टमाटर अच्छी तरह आप देखें, आप अपने हिसाब से देखें कि जब आपकी हांडी सालन गोश्त डाल के भुन गया है, ऑयल सारा ऊपर आ गया है, तो फिर आपने, मैंने एक गिलास पानी डाला है, ठीक है। एक गिलास पानी मेरे लिए बहुत है क्योंकि काफ़ी हो जाएगा, ज़्यादा शोरबा नहीं मैंने करना, फिर भी हो जाएगा। थोड़ा सारा धनिया मिर्चें बाद में डालूंगी। ये कसूरी मेथी पहले भी मैंने हाफ टी स्पून डाली थी। हाँ, अब सिर्फ एक विसल तक, जब तक आलू जो गल जाते हैं, हम इसको स्टीम देंगे, ठीक है ना, प्रेशर देंगे। ये देखिए जी हमारा माशाल्लाह से aloo gosht बिल्कुल तैयार है। इसको पकाने की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत मज़े का, बहुत टेस्टी और बड़ी जल्दी जल्दी बन जाता है। थोड़ा सा धनिया वगैरह भी डालें। मेरे पास फ्रोज़न ही होता है, ज़्यादा टाइम होता है क्योंकि मिलता नहीं है, मिल तो जाती है लेकिन बस मैं सेव कर लेती हूँ। चलिए ये देखिए, ये देखिए कितना खूबसूरत कलर भी आया है और खुशबू भी इसी तरह। चले हम अभी हम डिश इस पर गरम मसाला डालें, धनिया डालें, जो आपका दिल करता है डालें। जी aloo gosht तैयार है और आप लोग इसको ट्राई करें, मुझे इसका फीडबैक दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। मेरे तरीके से बना के देखें, आप लोगों को ज़रूर थोड़ा सा चेंज लगेगा। हाथ हाथ का टेस्ट होता है लेकिन तरीका भी थोड़ा डिफरेंट हो तो ज़रा मज़ा भी आ जाता है। जल्दी जल्दी बने, बाद लोग बड़े गरम मसाले वगैरह डालते हैं, मैं बिल्कुल सिंपल से मसालों के साथ aloo gosht बनाती हूँ, ठीक है। गोश्त, आलू और नमक मिर्च आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, हम हर कोई अपने घर के मुताबिक डालता है, ठीक है। मुझे दे इजाज़त, इंशाल्लाह कल फिर एक नई रेसिपी से रेसिपी के साथ मिलेंगे। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।